आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी हमारे BA 3rd year यानी कि बीए तृतीय वर्ष के छात्र हैं, जिसको आप लोग लास्ट ईयर बोलते हैं, ठीक है, उनके लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आपका सब्जेक्ट rajniti shastra यानी कि political science है, ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रथम प्रश्न पत्र के बारे में। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि बीए तृतीय वर्ष में यानी कि 3rd year में प्रत्येक सब्जेक्ट के तीन पेपर होते हैं, ठीक है। तो rajniti shastra के आज प्रथम प्रश्न पत्र के बारे में बात करेंगे, यानी फर्स्ट पेपर में कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं। और जो प्रश्न पत्र है उसका जो नाम है प्रथम प्रश्न पत्र का, उसका नाम है लोक प्रशासन के सिद्धांत, ठीक है। तो इससे जुड़े सारे प्रश्न परीक्षा में आएंगे, लोक प्रशासन के सिद्धांत से जुड़े। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ते हैं और जानते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ये आपका अपना ही चैनल जो कि आपके एग्जाम की तैयारी कराता है, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। अगर आपको, अ, वीडियो अच्छी लगी, अगर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगे तब, अदरवाइज डिसलाइक कर दीजिएगा और चैनल को अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा, ओके, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि, आ, पहला क्वेश्चन है कि औपचारिक संगठन के बारे में आपको बताना है, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चन हैं। बीए फर्स्ट, अ, जो पेपर है, फर्स्ट पेपर, अ, उसमें बहुत सारे क्वेश्चन हैं, बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। हम आपको धीरे-धीरे करके सारे क्वेश्चन आपको बताएंगे और पूरा हम आपके एग्जाम की तैयारी कराएंगे। लेकिन पहले हम आज के क्वेश्चन देख लेते हैं। इसका उत्तर आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इसमें उत्तर में लिखना है कि औपचारिक संगठन उस संगठन को कहते हैं, ध्यान से सुनिएगा, औपचारिक संगठन उस संगठन को कहते हैं जिसमें प्रत्येक स्तर पर, यानी कि प्रत्येक, यानी कि एवरी लेवल जिसको आप लोग बोलते हैं, ठीक है, पर स्थित अधिकार एवं उत्तरदायित्व को स्पष्ट, यानी कि स्पष्ट मतलब कि पारदर्शी, ठीक है, रूप से परिभाषित किया जाता है। इस प्रकार के संगठन में अधिकार उच्च स्तर से निम्न स्तर की ओर, ठीक है, प्रत्यायोजित होते हैं। उच्च स्तर से यानी कि ऊपर से नीचे की ओर, ऊपर से नीचे की ओर, यानी कि उ-, उच्च स्तर से निम्न स्तर की ओर, अ, अ, प्रतियोजित, प्रत्यायोजित होते हैं और पूरी संगठन प्रक्रिया संस्था के उद्देश्यों को प्राप्त करने का प्रयत्न करती है। एक औपचारिक संगठन के प्रमुख लक्षण निम्न हो सकते हैं, जैसे कि नंबर एक पे यहाँ पर रखा गया है, यह जानबूझकर बनाया जाता है। क्या यह जानबूझकर बनाया जाता है क्या? औपचारिक संगठन, ठीक है। दूसरा है कि यह अधिकारों के प्रत्यायोजन के सिद्धांत पर आधारित है। जो आपका औपचारिक संगठन है यह अधिकारों के प्रत्यायोजन के सिद्धांत पर आधारित है। और तीसरा है कि प्रत्येक स्तर पर स्थित अधिकार एवं उत्तरदायित्व को परिभाषित कर दिया जाता है, ठीक है। तो ये है तीसरा इसका प्रमुख लक्षण, ओके। और नेक्स्ट देखते हैं कौन सा लक्षण है। नेक्स्ट है कि इसमें आदेश की एकता के सिद्धांत का पालन होता है। किसमें? औपचारिक संगठन में। पांचवा है कि इसमें श्रम विभाजन संभव है, तो इसमें श्रम विभाजन भी पॉसिबल है। ये रहे इसके प्रमुख पांच लक्षण जो कि आपको ध्यान रखें हैं। और औपचारिक साथ साथ में संगठन, ये महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि परीक्षा में आपको देखने को जरूर मिलेगा। संगठन से जुड़ा प्रश्न हम आपको आगे और भी बताएंगे, लेकिन ये औपचारिक संगठन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, परीक्षा में देखने को मिला है पिछले सालों में। अगला भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि विकेंद्रीकरण किसे कहते हैं? विकेंद्रीकरण, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको भी आपको तैयार करके जाना है और इसका उत्तर हम जानते हैं, ठीक है। और चलिए, तो इसका उत्तर आपको लिखना है कि जब शासन की शक्ति निचले स्तर तक विभाजित होती है तो उसे विकेंद्रीकरण कहते हैं या फिर विकेंद्रीकरण की संज्ञा दी जाती है। शासन की शक्ति का मतलब ये हो गया, जैसे कि मान लीजिए शासन गवर्नमेंट, ठीक है, गवर्नमेंट के अंतर्गत बहुत सारे लीडर्स आते हैं, बहुत सारे मंत्री आते हैं, ठीक है, ओ सॉरी, हाँ मंत्री आते हैं और बहुत सारे जैसे कि विधायक हैं, ठीक है, आपके सांसद हैं और मान लीजिए आपके सीएम जी, ठीक है, तो सबकी जो पावर है वो अलग-अलग है और इन सभी की जो शासन जो शासन होता है कुल मिला के इन सभी को एक प्रकार से अगर संबोधित किया जाए तो जिसे प्रशासन या प्रशासन कहते हैं कि शक्ति को निचले स्तर तक विभाजित किया जाता है, यानी कि ऊपर से लेकर जैसे कि सांसद की कुछ दूसर पावर है और आपके विधायक की कुछ दूसर पावर है और आपके प्रधान के कुछ पावर दूसर हैं, राज्यपाल के पावर दूसर हैं, सीएम यानी प्रधानमंत्री सॉरी मुख्यमंत्री के पावर दूसरा हैं, उप मुख्यमंत्री के पावर दूसरा। तो इस प्रकार की जो प्रक्रिया होती है जो निम्न स्तर पे उसको विभाजित किया जाता है उनके ए, ए, पावर को, जिसको हम विकेंद्रीकरण के नाम से जानते हैं, फिर इसकी संज्ञा दी जाती है, ठीक है। और अगला यहाँ पर पॉइंट है कि निर्णय के जितने अधिक केंद्र किसी संगठन में होते हैं वह उतना ही अधिक विकेंद्रित माना जाता है। इसमें सत्ता की शक्ति विभाजित होती है। विकेंद्रीकरण के निम्न गुण माने जाते हैं। तो जानते हैं विकेंद्रीकरण के कुछ महत्वपूर्ण गुण। पहला है कि क्वालिटी जिसको आप लोग बोलते हैं, ठीक है, केंद्रीय अधिकारियों का कार्यभार हल्का, यानी कि जब मान लीजिए कि सारे काम अगर मुख्यमंत्री को सौंप दिए जाएंगे कि आप स्वास्थ्य विभाग भी देखिए, आप ही ही रेलवे का डिपार्टमेंट देखिए, ठीक है, आप ही ही शिक्षा का डिपार्टमेंट देखिए, आप ही ही जो उपनगरीय यानी कि जो परिवहन डिपार्टमेंट है आप ही देखिए, यानी कि सारे चीज़ें अगर मुख्यमंत्री ही देखेगा तो उसको काफ़ी ज़्यादा भार उसके ऊपर आ जाएगा, काफ़ी समस्या आएंगे। इसलिए जितने भी डिपार्टमेंट है या फिर गवर्नमेंट, वो चाहे जो भी हो, चाहे राज्य सरकार की हो या फिर केंद्र सरकार की हो, तो उसके अंतर्गत बहुत सारे एक मेन होता है जैसे कि प्रधानमंत्री, ठीक है, उसके बाद सभी के जो मुख्यमंत्री होते हैं, राज्यपाल होते हैं, विधायक होते हैं, सांसद होते हैं, सभी के काम जो है वो डिवाइड कर दिए गए हैं। जैसे कि गृह मंत्री हो गए आपके और उप मुख्यमंत्री, सभी के कार्य डिवाइड कर दिए गए हैं अलग अलग। उनको ये डिपार्टमेंट दे दिया गया है, उनको ये डिपार्टमेंट दिया गया कि आप ये डिपार्टमेंट संभालिए और अपने नीचे जो भी अपने लीडर्स रखने हैं, जो भी लोग रखने हैं, उनको अपने कार्य जो है वो सौंप दीजिए, ठीक है। तो इस प्रकार केंद्रीय अधिकारों का कार्यभार हल्का हो जाता है। क्या करने से? विकेंद्रीकरण करने से, यानी कि विभाजन करने से, ठीक है, कि आप ये कार्य करिए, आप ये कार्य करिए, आप इस डिपार्टमेंट को समझा रही है, ठीक। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर आप घर पे रहते हैं मान लीजिए, तो आपके फादर हैं वो मान लो कृषि का कार्य डिपार्टमेंट जो है वो संभालते हैं, आपकी मदर हैं वो घर का जो भोजन है या घर के कार्य काज वो संभालती हैं, ठीक है। इसी तरह इसमें भी है, प्रशासन में भी, ठीक है, शासन में। तो आप इस प्रकार इसका जो है उत्तर लिखेंगे और इस प्रकार इसके गुण हैं। दूसरा है कि ए, लाल फीता, ठीक है, फीताशाही का अभाव। दूसरा है स्थानीय समस्याओं का उचित समाधान। जैसे कि मान लीजिए अब मुख्यमंत्री जी हमारे मान लीजिए बैठे हैं लखनऊ में, या फिर किसी अन्य स्टेट के मुख्यमंत्री हो गए, मान लीजिए लखनऊ में बैठे हैं, अगर आपके यहाँ पर कोई समस्या आ गई आपके डिस्ट्रिक्ट में, मान लीजिए कि आप अमेठी या गोंडा या फिर बाराबंकी किसी भी डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर समस्या आ गई, तो क्या वहाँ पर डायरेक्ट सीएम आएँगे? नहीं आएँगे। तो उसके स्तर से, उसके जो नीचे यानी मुख्यमंत्री के नीचे जो लीड मंत्री रखे गए हैं, मंत्री के अंतर्गत जो भी ए, और भी उनके नीचे जो लोग रखे गए हैं, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए विधायक हैं, सांसद हैं, फिर वहाँ के प्रधान हैं, उन सभी को आ, वहाँ के स्थानीय समस्याओं का समाधान करना है, ठीक है। तो इससे ये प्रभाव पड़ता है कि समाधान हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए इस विकेंद्रीकरण के ये भी लाभ हैं कि भाई डिवाइड कर दिया गया तो यहाँ पे जो आ, उस, उस उसके उच्च स्तर के हैं, मतलब कि जो डिस्ट्रिक्ट लेवल के स्तर के हैं, जो उनको डिपार्टमेंट ने सौंपा है ऊपर मुख्यमंत्री ने, जिसको कि हाँ आप इस एरिया को कवर करिए, तो वहाँ पर कोई समस्या आएगी तो उसका समाधान कर लेंगे वो, ठीक है, क्योंकि वो इसी एरिया में रह रहे हैं, ठीक है। जैसे विधायक मान लो जो आपके ब्लॉक में रहते हैं, ब्लॉक स्तर, ठीक है, तो वहाँ अगर आपको समस्या आएगी तो आपके गाँव में विजिट कर लेंगे, समस्या का समाधान कर लेंगे। तो इस प्रकार इस चीज़ के बारे में आपको लिखना है। अगला है कि कार्य में विलंब नहीं होता है। नेक्स्ट है यहाँ पर लोकप्रिय शासन, और नेक्स्ट है प्रशासन में लचीलापन, और नेक्स्ट है जनता का सहयोग। तो ये है मुख्य इसके गुण और यानी कि क्वालिटीज़। इस प्रकार आपको एक्सप्लेन करके लिखना है। सेवन है, हालांकि आपके पास अगर नॉलेज है और भी तो आप अपने अकॉर्डिंग लिख भी सकते हैं। नेक्स्ट है कि नौकाशाही के मुख्य दोष।
नौकरशाही के मुख्य उद्देश्य में देखते हैं कौन कौन से लिखा है यहाँ पर प्रमुख दोष हैं, मुख्य दोष में प्रमुख दोष हैं, जैसे कि नंबर एक पे है जनसाधारण की मांगों की अपेक्षा, नंबर दो, दो है लाल फीताशाही, नंबर तीन है सख्त प्रेम, नंबर चार है निरंकुशता, ठीक है, नंबर पाँच है श्रेष्ठ बनने की भावना, नंबर छः कुशलता में कमी और सात नंबर आकार में वृद्धि और आठ नंबर है नौका, ठीक है, नौकरशाही की प्रवृत्ति अनुदारवादी। तो ये हैं इनके प्रमुख मुख्य दोष जो कि आपको ध्यान में रखने हैं परीक्षा के लिए। टॉप लेवल का तो नहीं है, हमेशा नहीं आता, लेकिन कभी कदार आ जाता है तो आप तैयार कर लेंगे तो काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यक्तिगत प्रशासन, तो इसका उत्तर लिखना है कि व्यक्तिगत प्रशासन किसे कहते हैं। तो इसका उत्तर लिखना है निजी प्रशासन से तात्पर्य उस कार्यों से है जो व्यक्तिगत या गैर सरकारी संस्था द्वारा निजी लाभ के लिए किए जाते हैं। फिर से सुनिए, निजी प्रशासन से तात्पर्य उस कार्य से है जो व्यक्तिगत यानी कि मनुष्य के द्वारा या फिर गैर सरकारी यानी कि बिना गवर्नमेंट वाला, ठीक है, विदाउट गवर्नमेंट वाला, ठीक है, यानी कि प्राइवेट, ठीक, संस्था द्वारा निजी लाभ के लिए किए जाते हैं। इसमें लोकहित की भावना नहीं होती है। जिसे किसी निजी उद्यमी द्वारा जब कोई फर्म लगाई जाती है तो उसमें केवल लाभ को ही देखा जाता है। निजी प्रशासन में कर्मचारी अपने उत्तरदायित्वों के प्रति सजग रहते हैं। यदि उनके द्वारा ऐसा नहीं किया जाता तो मिल मालिक या उस कर्मचारी की सेवाएँ समाप्त कर सकता है। निजी प्रशासन का क्षेत्र सीमित होता है या प्रशासन पूरी तरह से व्यावसायिक होता है, यानी कि बिजनेस का होता है, ठीक है। कौन सा? व्यक्तिगत प्रशासन, ठीक है। व्यक्तिगत का मतलब कि स्वयं से कोई मान लो फर्म या फिर कोई कंपनी खोली गई, कोई फैक्ट्री खोली गई, तो उसमें मेन यही एम रहता है कि उससे किस प्रकार लाभ कमाया जाए, यानी कि उस प्रकार से ज़्यादा से ज़्यादा आमदनी कैसे की जाए, ठीक है। तो उसमें होता यह है कि वो खुद का मालिक होता है व्यक्तिगत प्रशासन में, ठीक है। व्यक्तिगत मतलब स्वयं का, मैंने कंपनी खोल दी तो मैं स्वयं का मालिक हूँ, पर प्राइवेट तो प्राइवेट है, गवर्नमेंट तो है नहीं कि आप हमने जॉब पे रख लिया तो आप फिक्स हैं, आपको इतनी सैलरी मिलेगी, हम आपको हटा नहीं सकते। तो इस तरह इसमें व्यक्तिगत प्रशासन में यही होता है कि ये जो संस्थाएँ होती हैं वो गैर सरकारी संस्थाएँ होती हैं और इसमें सिर्फ और सिर्फ जो मुख्य उद्देश्य होता है वो लाभ कमाना होता है, अधिक से अधिक काम लेकर अच्छा ही इनकम करना होता है, ठीक है। और बाकी की यहाँ पर पूरी की पूरा इसका उत्तर दिया गया, आप पढ़ सकते हैं और आप परीक्षा में लिख सकते हैं जब ये प्रश्न आएगा, हालांकि आने के बहुत ज़्यादा चांस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पद वर्गीकरण की परिभाषा दीजिए। तो इसका वर्ग पद आप लोग समझते हैं, अब ये समझ जाएंगे, पहले उत्तर पढ़िए। लिखा है कि कार्मिक प्रशासन में वर्गीकरण का अर्थ कर्तव्यों एवं दायित्वों के आधार पर पदों का ऐसा समूहीकरण जिससे मोटे तौर पर कुछ वर्ग निर्मित हो जाएं, जिन पदों के कर्तव्य एवं दायित्व एक समान होते हैं वे एक वर्ग में रखे जाते हैं। उसमें इस बात की चिंता नहीं की जाती कि यह पद किस विभाग के अंतर्गत आता है। पद का मतलब आप, आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है, डेजिग्नेशन जिसको आप लोग बोलते हैं कि आप किस पोस्ट पे हैं, आपका पद क्या, आप मैनेजर हैं या फिर एचआर हैं या फिर वहाँ के नॉर्मल एम्प्लॉय हैं या फिर ऑपरेटर हैं, किस पद पे आप हैं, इसका मतलब पद का मतलब यही हुआ, ठीक, किस पोस्ट पे हैं। तो यही वही चीज़ यहाँ पर बताया जा रहा है कि इसमें इस बात की चिंता नहीं होती कि यह पद किस विभाग के अंतर्गत आता है। और यहाँ पर फ़ी ठीक है, फिफनर के अनुसार यानी कि जो कि प्रमुख राजनीतिज्ञ हैं, उन्होंने कहा वर्गीकरण से हमारा तात्पर्य यह है कि समान कार्य मतलब कि एक जैसे कार्य तथा समान उत्तरदायित्व वाले पद एक ही श्रेणी में रखे जाते हैं, यानी कि जिनका काम एक ही होता है, ठीक है, और समान उनका उत्तरदायित्व होता है, उनकी सम, समान ही जिम्मेदारी होती है, उन पद को यानी कि उन जो भी पोस्ट के लोग हैं उनको एक श्रेणी में रखा जाता है, ठीक है, चाहे वो किसी भी विभाग या सेवा से संबंधित हो। तो इस प्रकार आप पद वर्गीकरण के बारे में लिखेंगे, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। और अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप लेवल का जो कि आपकी परीक्षा में आएगा ही आएगा, तय ही है कि संगठन के प्रमुख आधार बताइए। तो संगठन के प्रमुख आधार लूथर गुलिक ने संगठन के चार आधार बताए हैं। लूथर गुलिक जो है वो प्रमुख राजनीतिज्ञ हैं, प्रमुख विद्वान हैं, तो उन्होंने चार में डिवाइड किया है आधार में। नंबर एक है उद्देश्य के आधार, नंबर दो है प्रक्रिया के आधार, और नंबर तीन है व्यक्तियों के आधार, नंबर चार है क्षेत्र के आधार। तो ये संगठन के प्रमुख चार आधार जो कि आपको याद रखना टॉप लेवल का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ए, लोक प्रशासन की भूमिका बताइए, टॉप लेवल का यही आपके प्रश्न पत्र का नाम है। तो लोक प्रशासन से हो सकता है जितने भी क्वेश्चन बने आप पढ़ लीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। इसका उत्तर है कि आधुनिक राज्यों में लोक प्रशासन की भूमिका निम्न प्रकार है। नंबर एक है जन इच्छा का जन इच्छाओं का सम्मान, नंबर दो पे आपका आ जाएगा उत्तरदायित्व, जन सहयोग ने तीन नंबर पे, और चार नंबर पे प्रचार एवं प्रसार, नंबर पाँच पे विकेंद्रीकरण। तो ये लोक प्रशासन के जो प्रमुख भूमिका के निम्न प्रकार हैं, यानी कि जो प्रकार हैं, इनके बारे में आपको ध्यान रखना बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संगठन की परिभाषा जो कि आपकी परीक्षा में आएगा ही आएगा, यह तय है, इस बात को जरूर ध्यान रखेंगे, प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसका उत्तर लिखना है कि किसी ए, के परंपराश्रित, ठीक है, परंपराश्रित भागों को संबंधित करने का कार्य ही संगठन है, जिसके उद्देश्य पहले से निर्धारित होते हैं। जब किसी लक्ष्य की प्राप्ति के लिए अनेक लोग एक साथ मिलते हैं तो उनके कार्य में किसी न किसी प्रकार का विशेषीकरण अनिवार्य हो जाता है।
संगठन ऐसे मनुष्य के समूह का नाम है जिनके कर्तव्य एवं उत्तरदायित्व स्पष्ट सुनिश्चित होते हैं, ठीक है। उर्बिक के अनुसार जो कि प्रमुख विद्वान हैं, इन्होंने कहा कि किसी वस्तु को प्राप्त या उत्पन्न करने के लिए हम जो योजना बनाते हैं वह संगठन है। मान लीजिए कि हम एक कंपनी खोलने जा रहे हैं जिससे है मान लीजिए नमकीन की फैक्ट्री खोलने जा रहे हैं, ठीक है। तो हम, ठीक है, किसी मतलब कि हमने नमकीन की फैक्ट्री ओपन करने जा रहे हैं, ठीक है। तो उसमें होता ये है कि यहाँ पर पहले फिर से ये उत्तर पढ़ लीजिए, किसी वस्तु को प्राप्त करने या उत्पन्न करने, ठीक है, वस्तु या फिर उसे प्राप्त करने की बात हो रही है, ठीक है। तो मान लो जो हमें वहाँ से उत्पन्न करना है, मान लीजिए नमकीन या फिर किसी चीज़ को हमें पाना है, ठीक है। तो उसके लिए हम जो योजना बनाते हैं, यानी कि योजना इसी तरह होगी ना कि पहले फैक् जो फैक्ट्री हम लगाएंगे नमकीन की, उसमें कैसे हो, पहले तो हम ज़मीन खरीदेंगे, फिर ज़मीन खरीद के उसको हम बिल्डिंग बनाएंगे, ठीक है, उस पर मशीन लेकर आएंगे, फिर मटेरियल लेकर आएंगे, फिर एम्प्लॉय हायर करेंगे, यानी कि जो जो लोग बनाएंगे क्या काम करेंगे सब, ठीक है। तो ये जो पूरा का पूरा जो प्रक्रिया होती है जिसे हम संगठन के नाम से भी जानते हैं, जिसे संगठन भी कहते हैं, ठीक है। और लिखा है संगठन का संबंध क्रियाओं से है जो किसी लक्ष्य के प्राप्ति के लिए आवश्यक है और जिन्हें हम वर्गों में संगठित करके व्यक्तियों को समर्पित करते हैं। तो इस प्रकार आप लिखेंगे संगठन की परिभाषा, जो कि महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन बहुत ही टॉप लेवल का, जो कि आपके परीक्षा में आएगा आएगा तय है, ठीक है, कि लोक प्रशासन की परिभाषा, इस यही प्रश्न पत्र का भी नाम है, तो ये प्रश्न आएगा ही आएगा, ध्यान रखेंगे। लिखना है उत्तर में दो या दो से अधिक, दो या दो से दो या दो, दो या दो से अधिक व्यक्ति मिलकर किसी कार्य को करते हैं तो उसमें प्रशासन के तत्व दिखाई देते हैं। लोक प्रशासन की परिभाषा विभिन्न विद्वानों ने अपने अपने रूप में अलग अलग बताई है, जैसे कि एल डी व्हाइट, ठीक है, व्हाइट ने लोक प्रशासन की परिभाषा देते हुए कहा है, प्रशासन किसी विशिष्ट उद्देश्य अथवा लक्ष्य की प्राप्ति के लिए बहुत से व्यक्तियों के संबंध में निर्देश, नियंत्रण तथा सामान्यीकरण की कला है। तो इस प्रकार आपको लोक प्रशासन की परिभाषा लिखनी है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। अगला टॉप लेवल का क्वेश्चन ये भी है कि बजट के बारे में पढ़ लेंगे, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। बजट में वार्षिक आय व्यय का अनुमान होता है, यानी कि जो बजट होता है ये एक फाइनेंशियल ईयर को जोड़ा जाता है, यानी फाइनेंशियल जो फाइनेंशियल ईयर होता है वो आप सभी को मालूम है कि एक प्रत्येक वर्ष एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक इस इन दिनों को जो कहा जाता है, यानी कि एक अप्रैल से काउंट करके और इकतीस मार्च को इसको फाइनेंशियल ईयर कहा जाता है। यही होता है वार्षिक बजट। इसी के अंतर्गत ये निकाला जाता है कि हमारी कंपनी, हमारी फैक्ट्री, हमारी बैंक या फिर जो भी आपका उद्योग कर रहे हैं, जो भी बिजनेस कर रहे हैं, उसमें हमें कितनी आय हुई, यानी कि कितना इनकम हुआ, कितना लॉस हुआ, कितना हम प्रॉफिट में हैं, ठीक है। तो इस प्रकार बजट का अनुभव या फिर बजट के बारे में अनुमान लगाया जाता है। बाकी उत्तर आप लोगों के यहाँ पर समस्त है, इसको पढ़ लीजिएगा, आपको अच्छे समझ में आ जाएगा।
मैंने सिंपल भाषा में आपको उदाहरण दे दिया, इसी के अनुसार अगर आप बना के भी लिख देंगे तब भी आपको पूरे नंबर मिलने वाले हैं, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में मैंने कुल मिलाकर टेन क्वेश्चन इंक्लूड किए थे political science के फर्स्ट पेपर में, जो कि इनमें से सात क्वेश्चन तो टॉप ही लेवल के हैं, जिनको आप तैयार कर लेंगे तो आपकी परीक्षा में तीन से चार क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे। और जल्द ही हम आप लोगों के समस्त और भी क्वेश्चन आंसर लेकर आएंगे, तो आप लोग हमसे जुड़े रहिएगा और हम आपकी एग्जाम की पूरी तैयारी कराएंगे। ये पीडीएफ अगर आपको प्राप्त करना है तो आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram, व्हाट्सअप और साइड साथ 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 में वेबसाइट का लिंक दिया गया है क्वेश्चन पेपर डॉट कॉम, वहाँ से भी इसे प्राप्त कर सकते हैं और वहाँ से भी तैयारी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।